Hello everyone, this is Vishal Singh here and welcome to the Winnie Classes. Today we have a very special class regarding hydroxychloroquine. क्या है hydroxychloroquine? क्यों आज बड़े बड़े देश इसकी डिमांड कर रहे हैं? चलिए जानते हैं जिस ड्रक्स के बारे में या इस दवाई के बारे में कैसे ये coronavirus के against में effective है? हम सबसे पहले देखेंगे कि hydroxychloroquine है क्या? ये एक anti-malarial drug है. क्या है anti-malarial drug? जो की malaria और arthritis को ठीक करने में यूज की जाती थी. लेकिन जब बात आती है COVID-19 की, coronavirus की, तो क्या hydroxychloroquine इसका treatment क्यों है? हम देखेंगे, क्या COVID-19 का कोई treatment है? क्या COVID-19 का कोई ilaj है? answer नहीं. अभी तक इतने बड़े-बड़े देशों के पास में भी COVID-19 का कोई ilaj नहीं है. लेकिन सारे देश हाथ पर हाथ धरकर बैठे नहीं हुए हैं. वो कोई ना कोई इसके लिए प्रयास कर रहे हैं. जिसको की बोला जाता है कि इसके लिए दवाई बनाने का काम under trial में है. लेकिन कोई भी drug को under trial में जब रहती है तो अचानक से market में नहीं लाया जा सकता है. इसमें समय लगता है. जब हम बात कर रहे हैं आज की rate में hydroxy chloroquine को लेके आज भारत, USA, चाइना, पाकिस्तान, जितनी भी और भी कई countries है वो चर्चा में है. USA, चाइना, UK डिमांड कर रही है. मान कर रही हैं कि hydroxy chloroquine हमें चाहिए वो भी भारत से. तो क्यों भारत से ये डिमांड कर रही है? सबसे पहले हम जानेंगे कि भारत एक ऐसा देश है जो की number one producer और exporter है. hydroxy chloroquine का. हाँ, भारत एक number one producer और exporter है hydroxy chloroquine का. तो बाकी country के ऐसके producer नहीं है. हाँ, number one नहीं है. और भारत से इस दबाई के निर्या, यदि हम बात करें export की, तो उस पर ban है, प्रतिबंध लगा हुआ है. लेकिन आप देख रहे हैं कि अभी कुछ जादा जरूरत को समझते हुए हमारे देश के प्रधान मंत्री ने, कुछ guidelines में परिवर्तन करके ये निर्नलिया कि हाँ, एक विस्व गुरू की तरह भारत को हमें ये काम करना है और जहां जरूरत है, वहां पहुचाना है. फिर उसके बाद हम बात करते हैं कि या hydroxy chloroquine कैसे इतना एक anti-malarial drug सामने आई? तो हम जब बात करते हैं, तो ICMR की जब हम बात करें तो ये Indian Council of Medical Research है न्यू देली में, इनने कई सारी medicines को जब दवाई नहीं हो रही थी, नहीं बन पाई थी, तो कई सारी medicines का trial किया गया, जब द हाँ, ICMR ये दावा नहीं करता है कि आपका जो hydroxy chloroquine है वो इस बिमारी को पूर्णतार खतम कर देगी, लेकिन ये कैसे काम करती है, आईए हम देखते हैं, जब हम बात करते हैं COVID-19 की, तो COVID-19 एक coronavirus है, ये virus क्या होता या कोई भी virus इसके लिए body की cell जरूरी होती है, किसी भी human body की इंसानी cell जरूरत होती है, इसको growth करने के लिए, तो हम देखेंगे कि ऐसी कौन-कौन सी जगा है, कहाँ पर इसकी target cell होती है, जहाँ पर आपका coronavirus अटेक करता है, तो यहाँ पर सबसे पहली जीत जो होती है, आपकी body में, ACE2 receptor, ये ACE2 receptor क्या है, एंजियो टेंसिन converting enzyme 2, एंजियो टेंसिन converting enzyme 2 क्या है, जैसे कि हम बात करें, ये human cell है, या human की कोसिका है, तो यहाँ पर एक receptor होता है, कोई भी virus को, या coronavirus को यहाँ पर attach होके body में enter होने के, या cell के अंदर enter हो जाता है, तो आपकी hydroxy chloroquine क्या करती है, वो यहाँ bind हो जाती है, और आपके coronavirus को entry नहीं देती है, दूसरी चीज यह theory कहती है कि quinine reductase 2 inhibitor, अब यह quinine reductase 2 inhibitor क्या करता है, यह quinine reductase इक ऐसा enzyme है, जो की cellic acid बनाता है आपकी cell में, अब यह cellic acid क्या है, cellic acid एक ऐसी चीज है, जैसे की covid-19 virus के लिए target, cellic acid उसके लिए target उसके लिए खाने का काम करता है, यादि यह inhibit हो जाता है, तो covid-19 आप पर attack नहीं कर पाता है तो दूसरी चीज यह, जब तीसरी चीज हम बात करते हैं, तीसरा target क्या होता है, इसके लिए pH of the lysosomes, lysosomes क्या होते हैं, आपकी जब हम cell की बात करते हैं, body की तो उसमें जो lysosomes होते हैं, उसमें को suicide backs भी कहा जाता है, इनमें ऐसे enzymes होते हैं, जब यह blast हो जाता है, तो यह antigen या कई सारे bacteria क्या against काम करती हैं, उनको diminish करती है, खतम करने का काम करती है, तो chloropin क्या करती है, lysosomal pH में change कर देती है, pH में change करने के कारण क्या होता है, जब हम coronavirus की बात करते हैं, जो उनके spikes या protein होते हैं, किसी भी body में attach होने के लिए, ये cell के अंदर जाने के लिए attachment part होते है जो जोडने का काम करते हैं, तो आपका जो pH होने के कारण ये spikes काम नहीं कर पाते हैं, निस्क्री हो जाते हैं, इनेक्टे हो जाते हैं, जिसके कारण COVID-19 आपकी body को save करता है, लेकिन ज़्यादा तर COVID-19 किनको दी जा रही है, ज़्यादा तर doctors को जो coronavirus बाले मरीजों के संपर् में हैं, और ज़्यादा तर जो उससे मिलते जुलते हैं, जिनमें हमें ऐसी chances हैं कि जिनमें coronavirus हो सकता है, लेकिन ये पूरी तरीके से coronavirus ज़्यादा तरस हम ये दवाईयां doctors को दे रहे हैं, या तो उन patients को जिनमें ये symptoms generate ना हो, ultimately ये आपके virus को kill करने का काम नहीं कर रही है, ब और यदि हम इसी बात करें तो इपका और जाइडा स्कैडला जो एक ऐसी company हैं, जिनको हमारी government ने अभी से कई सारा production के लिए अनुमती दे दी है, और भारत में तो hydroxy chloroquine की कमी नहीं होगी, और इतनी जादा मात्रा में इसका production कर लेंगे, कि हम बाकी देशों की कमी को भी प solution है, तो जब तक इसकी कोई दवाई perfectly नहीं बन जाती, perfect तरीके से, तब तक you have to stay in your home, thank you and all the best.